इंडिया के CNG कार मार्केट की अगर बात करें तो यहाँ पर मारूती सुजुकी का दबदबा है वहीं टाटा और युन्डाई भी CNG सेग्मेंट में हाथ पैर मार रही है लेकिन मारूती जैसे सफलता अभी तक किसी को भी हाथ नहीं लग पाई है मारूती सुजुकी पास एक अच्छा खासा CNG कारों का बड़ा पॉटफोलियो मौजूद है जिसे कमपनी अब और भी जादा बढ़ाने पर ध्यान दे रही है बता दे कि फ्रॉंक्स को हाल ही में एमिंशन टेस्टिंग एक्विप्मेंट के साथ देखा गया है जिससे ये बता जलता है कि फ्रॉंक्स के CNG वर्जन पर अभी काम चल रहा है हलाकि फ्रॉंक्स को पेश करते हुए कमपनी के तरफ से उसके CNG वर्जन के बारे में कोई भी ओफिशल बयान नहीं दिया गया था वहीं उम्मीद की जा रही है कि फ्रॉंक्स को अप्रेल तक लाँच कर दिया जाएगा इसके अलावा बात करें फ्रॉंक्स पेट्रोल वर्जन की बुकिंग की तो ये अभी भी 11,000 रुपे के टॉकन अमाउंट पर जारी है कमपनी मारूति फ्रॉंक्स के CNG वर्जन को 1.2 लीटर K-सीरीज डू़ल जेट डू़ल VVT इंजन के साथ पेश करती है पेट्रोल पर ये इंजन 89.73 PS की मैक्स पावर के साथ 113 एनम का पीक टॉक जनरेट करता है वहीं CNG वर्जन पर ये इंजन थोड़ी कम पावर और टॉक जनरेट करेगा बता देगी इसका 1.2 लीटर इंजन 5MT और 5AMT ट्रांसमिशन आपशन के साथ आता है लेकिन CNG वर्जन में इसके सिर्फ 5MT के साथ ही आने की उमीद है फ्रॉंक्स में आपको जो दूसरा इंजन आपशन मिलेगा वो 1.0 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन होगा जो की 100 PS पावर के साथ 147.6 NM का टॉक जनरेट करता है वहीं ट्रांसमिशन आपशन के अगर बात करें तो इसके साथ आपको 5-speed manual और 680 मिलता है ये इंजन आपशन डेल्टा प्लस ट्रिम से मिलना शुरू होगा हाला कि इसके डेल्टा प्लस में टर्बो के साथ केवल manual ट्रांसमिशन ही आपको दिया जाएगा जबके इसके जैटा और एल्फा ट्रिम में MT और 80 दोनों ही ऑप्शन आपको मिल जाएंगे आज की इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी इसको लाइक करें अपने दोस्तों को शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखते रहने करें माल चैनल को तुरन सब्सक्राइब करें